नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सहरसा, सुपौल, सरायगढ़, झंझारपुर, दरभंगा के रास्ते आनंद विहार तक चलने वाली गरीब रथ स्पेशल ट्रेन पर ब्रेक लगने वाला है और ये ब्रेक कब से कब तक लगेगा ये आगे हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप सभी को बता दूं ये बड़ा ही चर्चित ट्रेन है जो कि सहरसा से सुपौल के रास्ते चल रही है और इस पर ब्रेक लगने से कहीं ना कहीं लोगों को कठिनाइयों का सामना होगा, लोगों को परेशानी भी होगी। तो इसलिए इस ट्रेन पर जो ब्रेक लगाया जा रहा है वो इस कारण है कि सिग्नलिंग के कारण 15 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक कई सारी ट्रेनें रद्द रहने वाली है। कई का रास्ता भी बदला गया है, करीब चौंसठ ट्रेन का रास्ता बदल दिया गया है और 36 ट्रेनें निरस्त रहेगी, जिसमें एक गरीब रथ एक्सप्रेस भी शामिल है जो कि सहरसा से सुपौल के रास्ते आनंद विहार तक चलती है। तो आइए जानते हैं कि कितने तारीख से लेकर कितने तारीख तक ये ट्रेन रद्द रहेगी और इससे लोगों को परेशानियां तो होगी ही, लेकिन सिग्नलिंग के कारण इस ट्रेन को रद्द किया जा रहा है। दरअसल डोमिनगढ़ जगत बेला रूट पर ऑटोमेटिक सिग्नलिंग का काम चल रहा है और इसके लिए ये मेगा ब्लॉक लिया जा रहा है, जिसमें कि बहुत सारी ऐसी ट्रेनें हैं जो दरभंगा की तरफ आती है, समस्तीपुर की तरफ आती है, लखनऊ गोरखपुर की अगर बात कर लें तो वो भी रद्द रहेगी। इसके अलावा लखनऊ से पाटलिपुत्र के बीच अगर बात कर लें तो वो भी ट्रेनें रद्द रहने वाली है। छपरा के लिए जो ट्रेन चलती है छपरा मथुरा, वो भी रद्द रहेगी। ग्वालियर बरौनी ये भी 17 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक रद्द रहने वाली है। और गरीब रथ एक्सप्रेस जो आनंद विहार टर्मिनल से चल के सहरसा तक चलती है, जिसका ट्रेन नंबर ज़ीरो चालीस बत्तीस है, ये भी ट्रेन 14 अक्टूबर से लेकर 27 अक्टूबर तक बंद रहेगी आनंद विहार की तरफ से। वहीं सहरसा की तरफ से ये ट्रेन 15 अक्टूबर से लेकर 28 अक्टूबर तक बंद रहने वाली है, क्योंकि सिग्नलिंग का काम चल रहा है और इसी चलते ये फैसला लिया गया है। इसके साथ ही बहुत सारी ऐसी ट्रेनें हैं जो इस रूट पर चलती है, वो सब रद्द रहने वाली है। कई का मार्ग परिवर्तन किया गया है और इस त्यौहारिक सीजन में ट्रेन रद्द होना कहीं ना कहीं लोगों के लिए मुसीबत होगी, लोगों को परेशानी का सामना भी करना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थी अपडेट। आपको अपडेट कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक देखते रहिए Bihar Express यूट्यूब।